बता दें कि आज इस वीडियो में हम केवल illness para के बारे में डिटेल में जानेंगे। अगर दोस्तों आप लोगों को और भी पारा के बारे में जानना है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, मैं इस पर वीडियो बना दूंगा। तो दोस्तों अब हम आपको बता देते हैं कि illness para का हम कब यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों illness para का यूज़ करने के लिए कोई भी सर्विस रिक्वायर्ड या सर्विस रिक्वायर्ड नहीं है। illness para सभी को शुरू से ही मिल जाता है। दोस्तों अगर हम illness para का यूज करके एक बार Pf का पैसा विड्रॉवल करते हैं तो इस महीने अगर हमने Pf का पैसा विड्रॉवल कर लिया तो अगले महीने फिर से हमें ये illness para मिल जाता है और दोबारा से हम Pf का पैसा विड्रॉवल कर सकते हैं। तो दोस्तों आपको समझ में आ गया होगा कि अगर हम इस महीने में इसको एक एक महीने में यूज़ कर लेते हैं तो अगले महीने हमें फिर से, मतलब एक महीना में अगर हम इसको यूज़ कर लेते हैं, illness para को यूज़ कर लेते हैं तो अगले महीने में हमें फिर से illness para मिल जाता है यूज़ करने के लिए। तो दोस्तों illness para के बारे में अच्छी तरह समझाने के लिए मैं आप लोगों को पासबुक पर लॉगिन करके दिखा देता हूं ताकि आप लोगों को अच्छी तरह से समझ में आ सके। तो चलिए यहाँ पर हम लॉगिन हो जाते हैं, यूज़र आईडी और पासवर्ड और कैप्चा डाल के लॉगिन हो जाते हैं। लॉगिन होने के बाद दोस्तों कुछ इस तरह का इंटरफेस खुल के आता है। उसके बाद यहाँ पर सेलेक्ट मेंबर आईडी का ऑप्शन दिया जाता है, तो यहाँ पे हम लोग को मेंबर आईडी सेलेक्ट कर लेना है। मेंबर आईडी सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर दोस्तों वेब पासबुक ईयरली, उसके बाद वेब क्लेम स्टेटस, उसके बाद वेब पासबुक ओल्ड, ये ऑप्शन आप लोगों को देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे दोस्तों मैं आप लोगों को वेब पासबुक ओल्ड खोल के दिखा देता हूँ और थोड़ी सी जानकारी देता हूँ। साथ ही आपको ये बताऊँगा कि आप कौन सा अमाउंट जो है illness para के तहत निकाल सकते हैं। पासबुक खोलने के बाद दोस्तों यहाँ पर देखते हैं लिखा है टोटल ई ई बैलेंस, यानी जो हमारे सैलरी का 12% कटता है वो यहाँ पे शो करता है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देखते हैं टोटल ई आर बैलेंस लिखा हुआ है। आर बैलेंस यानी कि जो कंपनी जमा करता है वो पैसा यहाँ पे दिखता है। उसके बाद यहाँ पे आप लोग को टोटल पैसा दिखता है। जितना 12% हमारी सैलरी में से काट कर जमा किया जाता है उतना ही 12% एम्प्लॉयर के द्वारा हमारे Pf अकाउंट में जमा किया जाता है। लेकिन हमारी सैलरी का जो 12% है वो टोटल ई बैलेंस में चला जाता है, employer share में चला जाता है। और जो employer द्वारा जमा किया जाता है उसका 12% में से 3.67% जो है employer share में यहाँ पे जमा किया जाता है इस वाले कॉलम में। और बाकी का जो बचा हुआ होता है आठ पॉइंट डबल थ्री जो परसेंटेज जो बचा हुआ होता है, एट पॉइंट थ्री थ्री जो बचा हुआ होता है वो पेंशन में यहाँ पे जमा किया जाता है। उसके बाद थोड़ा सा दोस्तों नीचे की ओर आएंगे तो यहाँ पे employer share आपको टोटल देखने को मिल जाएगा। उसके बाद employer share यहाँ पे टोटल देखने को मिल जाएगा। उसके बाद यहाँ पे पेंशन कंट्रीब्यूशन जो होता है वो यहाँ पे आप लोगों को देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों Pf का पैसा जो एडवांस में आप विड्रॉवल करना चाहते हैं तो उसमें आपको बता दें, चाहे illness para के तहत विड्रॉवल कर रहे हो या किसी भी पारा के तहत आप जो पेंशन का पैसा एडवांस में विड्रॉवल कर रहे हैं तो आपका केवल जो employer share जो होता है, employer share जो ये share जो होता है केवल इसी में से पैसा निकलता है, बाकी में से आपका पैसा नहीं निकलता है, पेंशन में से आपका पैसा नहीं निकलता है। तो ये तो चलिए दोस्तों आपको बताते हैं कि illness para के तहत जो कौन सा पैसा जो है, कौन सा जो अमाउंट है जो विड्रॉवल करते हैं तो हमारे जो है निकलता है। तो चलिए आपको बताते हैं। तो दोस्तों illness para के तहत जो ये employer share है इसी में से हम Pf का पैसा जो है विड्रॉवल कर सकते हैं, एडवांस में Pf का पैसा निकाल सकते हैं और किसी में से भी जो Pf का पैसा जो है विड्रॉवल नहीं कर सकते हैं, नहीं employer share में से और नहीं पेंशन share में से। Employer share भी है जो दोस्तों, इसमें से भी आप लोगों को दो अमाउंट चेक करना होता है। जो अमाउंट कम होता है वही अमाउंट आप illness para के तहत निकाल सकते हैं। जो हमारी सैलरी में से 12% काट कर जमा होता है उन्हीं में से हम illness para के तहत जो है Pf का पैसा अमाउंट जो विड्रॉवल कर सकते हैं। तो चलिए आप लोगों को बताते हैं कि आप लोगों को दो अमाउंट जो है वो कैसे चेक करना है। उसके लिए दोस्तों यहाँ पे व्यू पासबुक ईयरली लिखा हुआ है, इस पर आप लोग क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों कुछ इस तरह से पेज खुल के आपके सामने आता है। यहाँ पे शुरू में लिखा हुआ है वेज मंथ, यानी कि किस मंथ के लिए आपका Pf का पैसा जो है जमा किया गया वो मंथ यहाँ पे देखने को मिलेगा। उसके बाद यहाँ पे देखते हैं वे EPF वेजेस, तो यहाँ पे आप लोगों को कितनी सैलरी में से जो Pf का पैसा जो है कंट्रीब्यूशन किया गया है वो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे आप लोग अपना सैलरी भी मंथली जो सैलरी होता है वो भी यहाँ पे देख सकते हैं कि आपका कितना सैलरी बन रहा था मंथली में, वो भी यहाँ पे देख सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे जो हमें दो अमाउंट चेक करना है वे दो अमाउंट है। जब यहाँ पे दोस्तों illness para के तहत आप Pf का पैसा विड्रॉवल करते हैं तो आपके यहाँ पे जो ये सैलरी दिख रहा है EPF वेज दिख रहा है, इसमें आपको जो लास्ट छः महीने की सैलरी है उसका टोटल निकाल लेना है, यानी कि लास्ट छः महीने की जो सैलरी होती है उसका टोटल कर लेना है। तो यहाँ पे दोस्तों अप्रैल से लेके और यहाँ पे सितंबर तक छः महीने पूरे हो रहे हैं, तो हमें यहाँ अप्रैल से सितंबर तक की जो टोटल सैलरी है इसका टोटल कर लेना है। तो यहाँ पे दोस्तों लास्ट छः महीने की जो सैलरी है चौवन हज़ार एक सौ अट्ठाईस रुपये के बाद दोस्तों यहाँ पे आप लोगों को दिख रहा होगा employer share. तो employer share का जो टोटल सैलरी होता है यहाँ पे आप देख, देख सकते हैं नीचे यहाँ पे छब्बीस हज़ार आठ सौ चौबीस रुपये। तो दोस्तों यहाँ पे लास्ट छः महीने की सैलरी जो है वो चौवन हज़ार एक सौ अट्ठाईस रुपये बन रहा है और यहाँ पे employer share का अमाउंट जो है वो छब्बीस हज़ार आठ सौ चौबीस रुपये बन रहा है। तो इनमें से दोनों अमाउंट में से कम अमाउंट employer share है, तो यहाँ पे हम छब्बीस हज़ार आठ सौ चौबीस रुपये में से ज़्यादा से ज़्यादा जो Pf पैसा जो है illness para के तहत हम निकाल सकते हैं। अगर दोस्तों हमारी सैलरी का अमाउंट कम होता और हमारा employer share जो है ज़्यादा होता तो हमारी सैलरी का अमाउंट में से हम ज़्यादा ज़्यादा पैसा निकाल सकते थे। जैसे दोस्तों टोटल करने के बाद जो अमाउंट कम होता है उसमें से आप जो है illness para के तहत Pf का पैसा जो है ज़्यादा ज़्यादा विड्रॉवल कर सकते हैं। दोस्तों अगर आप जो Pf का पैसा विड्रॉवल करते समय illness para के तहत अगर विड्रॉवल कर रहे हैं उसमें अगर ज़्यादा अमाउंट भी अगर आप भर देते हैं विड्रॉवल करते समय तो उतना ही अमाउंट निकलेगा जितना आपका बनता है, उससे ज़्यादा अमाउंट आपका नहीं निकलेगा। तो दोस्तों आप लोगों को पता चल गया होगा illness para के बारे में कि illness para का जो है यूज कब कर सकते हैं और कितनी बार कर सकते हैं और कौन सा अमाउंट निकाल सकते हैं। तो दोस्तों आशा करते हैं कि आप लोगों को हमारे द्वारा दी गई जानकारी वीडियो पसंद आए। अगर वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।